Welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Biological classification के बारे में, जैविक वर्गीकरण यानी जीवों का वर्गीकरण किस प्रकार से किया जाता है उसके बारे में। इसमें हम जो बात करेंगे two kingdom classification, three kingdom classification, four kingdom, five kingdom and six kingdom classification के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि क्लासिफिकेशन होता क्या है। Grouping of an organism on the basis of their similarities and dissimilarities, यानी जीवों को उनकी समानताओं और असमानताओं के आधार पर समूह में बांटना क्लासिफिकेशन कहलाता है, वर्गीकरण कहलाता है। बायोलॉजिकल का मतलब जितने भी जीव जंतु हैं जिसको हम समानताओं और असमानताओं के आधार पर वर्गीकरण करते हैं, तो ये Biological classification है। सबसे पहले क्लासिफिकेशन के बारे में एक महान वैज्ञानिक का नाम आता है जिसको हम अरस्तु, एरिस्टोटल के नाम से जानते हैं, जिनको फादर ऑफ बायोलॉजी, जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ जूलॉजी, प्राणी विज्ञान का जनक कहा जाता है, फाउंडर ऑफ टैक्सोनॉमी और वर्गीकी का संस्थापक माना जाता है। Was pioneer in the field of biological classification, जिन्होंने अरस्तु ने Biological classification में सबसे पहला अपना योगदान दिया था। इन्हें फाउंडर इसीलिए कहा गया है, जबकि जो कैरोलस लीनियस है उन्हें फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा गया है क्योंकि उन्होंने ज़्यादा महत्वपूर्ण काम किए थे। लेकिन पहली बार जो टैक्सोनॉमी यानी क्लासिफिकेशन करने का काम अरस्तु द्वारा शुरू किया गया था, इसलिए इन्हें फाउंडर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। He wrote the first book on zoology. अरस्तु ने जूलॉजी पर एक किताब लिखी, यानी जंतुओं पर एक किताब लिखी जिसका नाम है Historia Animalium. He classify the animals, इन्होंने जंतुओं को क्लासीफाई किया, वर्गीकृत किया इनटू टू मेन ग्रुप्स, जो उन्होंने दो मेन ग्रुप बनाए। पहला जो ग्रुप है वो है अनेमा, अनेमा ए नईमा, यानी जिनमें एब्सेंट है red blood, animals without red blood cell, जिनमें लाल रुधिर नहीं पाया जाता है, उनको अनेमिया में शामिल कर दिया। जिसमें हम जानते हैं कि जितने भी इन्वर्टिब्रेट्स हैं उनमें अनीमिया की कंडीशन पाई जाती है, यानी उसमें रेड ब्लड नहीं पाया जाता है। जिसमें शामिल है animals from sponge to echinodermates, जो उन्होंने शामिल किया था। वर्तमान में तो हम जानते हैं कि किसको कौन से ग्रुप में रखा गया है, ये पहले की बात थी जब पहली बार क्लासिफिकेशन किया गया था। दूसरा जो उन्होंने ग्रुप बनाया वो इनेमा है, ये एनेमा है और ये इनेमा है। इनेमा जिनमें animals with red blood cell, यानी जिनमें लाल रद, जो लाल रक्त पाया जाए या लाल रक्त कणिकाएं जिनमें पाए जाए, इसमें हम जानते हैं वर्टिब्रेट्स शामिल होते हैं। अब हम बात करते हैं टू kingdom classification की, जो हमारे महत्व का है। Two kingdom classification was given by Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus का के द्वारा टू kingdom classification दिया गया।
1758 में, सत्रह में कैरोलस लीनियस द्वारा टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया। Classify all living organism into two kingdom on the basis of nutrition and locomotion. Locomotion का मतलब मोबिलिटी, एक स्थान से दूसरे स्थान पर गमन करने का, और पोषण के आधार पर इन्होंने जितने भी जीव जंतु हैं उनको दो किंगडम में डिवाइड किया गया। न्यूट्रिशन यानी पोषण वो कैसे प्राप्त करते हैं और लोकोमोशन करते हैं या नहीं करते हैं, इसके आधार पर उसने, उन्होंने सिंपली दो किंगडम बना दिए। पहला जो किंगडम लिविंग ऑर्गेनिज्म का बनाया उन्होंने किंगडम प्लांटी, जिसमें उन्होंने प्लांट शामिल किए। इसके साथ में प्लांट्स के साथ में उन्होंने बैक्टीरिया, एल्गी और फंगाई भी शामिल किया। ये जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं ये प्लांट्स में इंक्लूड कर दिए गए। दूसरा जो किंगडम था एनिमेलिया, जिसमें एनिमल्स शामिल हैं, जिसमें यूनिसेलुलर प्रोटोजोन से लेकर मल्टीसेलुलर एनिमल्स, जिनको हम मेटाजोन्स के नाम से जानते हैं, ये एनिमेलिया में यानी एनिमल्स के अंतर्गत शामिल किया गया है। इनका जो आधार था वो न्यूट्रिशन था, क्योंकि हम न्यूट्रिशन और लोकोमोशन था। न्यूट्रिशन का मतलब प्लांट्स हम जानते हैं कि वो ऑटोट्रॉफिक होते हैं, अपना भोजन खुद बना सकते हैं। ऐसे ही एनिमल्स वो अपना भोजन खुद नहीं बना सकते, इसलिए वो उनको अलग, दोनों अलग अलग ग्रुप में बांट दिया। लोकोमोशन प्लांट मूवमेंट नहीं करते हैं। नॉर्मली जब उस समय की बात थी ये, जब उन्होंने पहली बार ये टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया, तो सामान्य जो ऑब्जर्वेशन में आया उन्होंने ये लोकोमोशन को भी आधार बनाया कि प्लांट्स मूवमेंट नहीं करते हैं और एनिमल्स मूवमेंट करते हैं, तो उन्होंने सिंपली दो किंगडम बना दिए। लेकिन इसमें कुछ बहुत सारी कमियां थी, जैसे कि बैक्टीरिया को यहाँ पर प्लांट्स में रखना, ये उसकी खामी थी, फंगाई को यहाँ पर रखना, और किंगडम क्लासिफिकेशन में कुछ कमियाँ रहीं, इसलिए थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया। Three kingdom classification was propose by Ernst Haeckel. Ernst Haeckel द्वारा थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दिया गया, 1866 में दिया गया। He propose a third kingdom, उन्होंने एक थर्ड किंगडम प्रपोज किया ऑफ लाइफ, जीवन का एक थर्ड किंगडम प्रस्तुत किया, किंगडम जिसको हिंदी में जगत के नाम से जानते हैं, दैट इज़ द प्रोटिस्टा, वो है प्रोटिस्टा, यानी प्रोटिस्टा को प्रपोज करने का कार्य अर्नेस्ट हेकल द्वारा किया गया। इन्होंने यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, जितने भी जो जीव जंतु हैं एक कोशिकीय जो होते हैं, उनको प्रोटिस्टा में शामिल कर दिया। तो अब इस प्रकार से हमारे पास जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका तीन, उनके तीन किंगडम हो जाते हैं। किंगडम फर्स्ट जो प्लांट्स शामिल थे जिनमें, second animals Animalia, and third हो गया हमारे पास किंगडम प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को रखा गया। यहाँ पर भी इसमें कमियाँ रही हैं, क्योंकि यूनिसेलुलर आप जानते हैं प्रोकैरियोटिक भी एनिमल्स होते हैं, एंड यूकैरियोटिक भी होते हैं। तो सबसे बड़ी खामी तो इनकी यही हो जाती है कि इन्होंने प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म्स को एक साथ ही रख दिया। तो इसके बाद में फिर अगेन एक और क्लासिफिकेशन दिया गया जिसको हम फोर kingdom classification के नाम से जानते हैं। हर्बर्ट फुल्कनर कॉपलैंड, ये इनका फुल नाम है जिनको एच एफ कॉपलैंड के नाम से भी जाना जाता है। कॉपलैंड द्वारा फोर्थ kingdom classification दिया गया और उन्होंने फोर्थ जो किंगडम था उसको नाम दिया मोनेरा, यानी उन्होंने मोनेरा किंगडम प्रपोज किया 1956 में। इन मोनेरा इंक्लूड्स, मोनेरा में उन्होंने यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक एनिमल्स को, जो प्रोकैरियोट्स थे उनको शामिल किया है, यानी एक कोशिकीय जो प्रोकैरियोटिक हैं उनको उन्होंने मोनेरा में शामिल कर दिया गया। जिसमें प्रोकैरियोटिक में हम जानते हैं कि बैक्टीरिया में एक सेल होती है और ब्लू ग्रीन एल्गी जिसको हम बी जी ए या हम साइनो बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। तो इन्होंने इसका एक नया किंगडम बनाया, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अब हो जाते हैं चार kingdom. Kingdom मोनेरा जिसमें यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक को रखा गया, प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक को रखा गया, प्लांटी में मोस्टली प्लांट को भी रखा, लेकिन यहाँ पर जो फंगाई है जिनको हम कवक कहते हैं उनको भी प्लांट्स में रखा गया था। ये इसकी सबसे बड़ी खामी रही थी। और फोर्थ किंगडम था वो है एनिमेलिया जिसमें एनिमल्स शामिल किए गए थे। इसके बाद में चूँकि खामियां इसमें भी रही इसलिए Five kingdom classification दिया गया। सो Five kingdom classification जिसको मोस्टली, अ, जो बायोलॉजिस्ट हैं वो एक्सेप्ट करते हैं इस प्रकार के क्लासिफिकेशन को, क्योंकि सबसे मान्य ये क्लासिफिकेशन है, हम इसी को फॉलो करते हैं। रॉबर्ट हार्डिंग व्हिटेकर द्वारा Five kingdom classification दिया गया। Five kingdom system of classification in 1969, 1969 में ये Five kingdom classification दिया गया है। इनमें जो सामान्यतः जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं नॉर्मली आजकल कंपटीशन में भी पूछते हैं, एक तो व्हिटेकर का नाम कि व्हिटेकर जो नाम था वो पूछा जाता है, Five kingdom classification किसने दिया और कौन से ईयर में दिया, जनरली ये पूछे जाते हैं। साथ ही साथ अगर आप बायोलॉजी से संबंधित या अपने जूलॉजी से संबंधित कोई कंपटीशन देते हैं तो उनमें अब आने वाली जो चीज़ें हैं यानी इनका क्लासिफिकेशन का आधार क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो Whittaker five kingdom system of classification is based on, इन्होंने कुछ आधार रखा। पहला क्या आधार रखा, सेल स्ट्रक्चर एंड कॉम्प्लेक्सिटी, यानी सेल की स्ट्रक्चर किस प्रकार की है, उसमें किस प्रकार की जटिलता है, एक तो उन्होंने ये आधार रखा। सेकंड जो आधार रखा बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, उनका जो शारीरिक संगठन है।
वो किस प्रकार का होगा, जीवों का शारीरिक संगठन किस प्रकार का होगा, उनमें रिप्रोडक्शन किस प्रकार से होगा, मोड ऑफ न्यूट्रिशन यानी वो न्यूट्रिशन अपना पोषण किस प्रकार से ले रहे हैं, और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप, फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप उनके बीच में जो जातीयवर्ती किस प्रकार से उनमें संबंधता है, ऐतिहासिक उनका इवोल्यूशन की तरह से इसमें किस प्रकार से आपस में संबंध रखते हैं, ये फाइव उन्होंने बेस लिए Five kingdom classification के लिए। ये हैं महान वैज्ञानिक आर एच विटेकर। समझते हैं सबसे पहले दिए गए इनके Five kingdom classification में ये किंगडम थे Monera, Protista, Plantae, Fungi and Animalia. Plantae and Animalia. Organism को इन्होंने डिवाइड किया। सबसे पहले इन्होंने प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक का मतलब जिसमें मोनेरा शामिल है, यानी मोनेरा के जो जीव हैं वो प्रोकैरियोटिक होंगे और बाकी जितने भी किंगडम होंगे वो सब यूकैरियोटिक होंगे। अब यूकैरियोटिक में भी यूनिसेलुलर जिनमें सिंगल सेल पाई जाती है और जिनमें मल्टीपल सेल पाई जाती है। यूनिसेलुलर एंड यूकैरियोटिक वाले जीव प्रोटिस्ट होते हैं और फिर मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में सेल वाल पाई जाती है कुछ में और कुछ में विदाउट सेल वाल वाले होते हैं। तो जिनमें सेल वाल पाई जाती है वो भी दो प्रकार के हो सकते हैं, फोटोट्रोफिक यानी अपना भोजन खुद बना सकते हैं और हिट्रोट्रोफिक जो अपना भोजन खुद नहीं बना सकते हैं। तो जो फोटोट्रोफिक होंगे जिनमें सेल वाल पाई जाएगी और मल्टीसेलुलर होंगे, यूकैरियोटिक होंगे, उनको प्लांट में शामिल किया गया है। ऐसे ही हिट्रोट्रोफिक उनमें फंगाई शामिल है। फंगाई में हिट्रोट्रोफिक कंडीशन आएगी, सेल वाल पाई जाएगी, मल्टी सेलुलर होंगे और यूकैरियोटिक होंगे। ऐसे ही एनिमेलिया की बात करें तो एनिमेलिया में सेल वाल नहीं पाई जाती है, यानी एनिमेलिया में सेल वाल नहीं पाई जाएगी, मल्टीसेलुलर होंगे और यूकैरियोटिक सेल पाई जाएगी। डिटेल से समझते हैं हम एक एक किंगडम को। सबसे पहले हम बात करते हैं किंगडम मोनेरा की। मोनेरा जो किंगडम है उसमें यूनिसेल्युलर प्रोकैरियोटिक सेल टाइप पाई जाती है, यानी इसमें प्रोकैरियोटिक जो सेल है उस तरह की पाई जाती है। एक कोशिकीय जीव जीव होते हैं, सेल वाल प्रेजेंट होती है, यानी इसमें जो कोशिका जो भित्ति होती है वो पाई जाती है। एक्सेप्शन इसमें है माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा में सेल वाल नहीं पाई जाती है। मोनेरा में जो सेल वाल पाई जा रही है वो कंपोज ऑफ पेप्टिडोग्लाइकेंस और murein, that is the non cellulose. यानी वास्तव में मोनेरा में हम एग्जाम्पल के थ्रू आप इसके करेक्टर्स याद कर सकते हैं। इसमें मोस्टली जो जाना जाता है वो बैक्टीरिया है।
और बैक्टीरिया में हम जानते हैं कि जो सेल वॉल पाई जाती है, पहली इंपॉर्टेंट बात। दूसरी बात यह है कि जो इसमें सेल वॉल होती है वो पेप्टाइडोग्लाइकेन और म्यूरिन की बनी होती है, जो एक्चुअली नॉन सेलुलोज होता है। सेलुलोज टाइप की तो हम जानते हैं कि प्लांट्स में पाई जाती है सेल वॉल, लेकिन यहाँ नॉन सेलुलोज है ये। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें, यानी पोषण लेने की विधि कौन सी होती है, चूँकि इसमें ऑटोट्रॉफिक, यानी क्योंकि कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो अपना भोजन खुद बना सकते हैं तो ऑटोट्रॉफिक होंगे। अब वो हो सकता है कि फोटो ऑटोट्रॉफिक हो सकते हैं, यानी सूरज की जो लाइट है उसको यूज़ करते हुए, सूर्य की लाइट को यूज़ करते हुए अपना भोजन खुद बना सकते हैं, या कीमो ऑटोट्रॉफ या केमिकल्स से अपना भोजन बनाने की क्षमता रखते हैं। ये हुई ऑटोट्रॉफिक। दूसरा जो टाइप हो गया वो हिट्रोट्रॉफिक। हिट्रोट्रॉफिक मतलब जो किसी पर आश्रित होते हैं, जिसमें सेप्रोफाइटिक, पैरासाइटिक हो सकते हैं या सिम्बायोटिक में पाए जा सकते हैं। एक्चुअली मोड ऑफ न्यूट्रिशन दो ही प्रकार का होता है, ऑटोट्रॉफिक एंड हिट्रोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक को हम डिवाइड कर देते हैं और हिट्रोट्रॉफिक का भी अलग-अलग प्रकार से है। जो अपना खुद भोजन बनाते हैं उनको हम ऑटोट्रॉफिक कहते हैं और जो अपना भोजन खुद नहीं बनाते उनको हम हिट्रोट्रॉफिक में शामिल करते हैं। रिप्रोडक्शन इनमें एसेक्सुअल मुख्य रूप से पाया जाता है, mainly occur by the binary, और जिसमें भी बाइनरी फ्यूजन मुख्य रूप से पाया जाता है, इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता है। कुछ प्रिमिटिव टाइप का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखा जरूर गया है। इसमें एग्जाम्पल है, यानी मोनेरा में जो एग्जाम्पल है, आर्की बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया है, साइनोबैक्टीरिया है जिनको ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, फिलामेंटस एक्टिनोमाइसिटीज, फिलामेंटस एक्टिनोमाइसिटीज शामिल हैं, आर्की बैक्टीरिया है और साइनोबैक्टीरिया है। नेक्स्ट किंगडम की बात करते हैं, किंगडम प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा में यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक सेल टाइप पाई जाती है। सेल वॉल प्रेजेंट होती है in some organism and made up of cellulose और काइटिन की बनी हुई होती है। Mode of nutrition, mode of nutrition क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी पाई जाती है। मोड ऑफ जो न्यूट्रिशन है वो प्रोटिस्ट में सबसे डाइवर्स होता है, यानी जितने भी प्रकार के इसमें मोड होते हैं न्यूट्रिशन लेने के जो टाइप्स होते हैं वो सभी प्रकार के प्रोटिस्ट में देखे गए हैं, इसलिए इसको मोस्ट डाइवर्स न्यूट्रिशन के टाइप माना गया है। इसमें ऑटोट्रॉफिक एंड हेटरोट्रॉफिक के जितने भी टाइप हैं, फोटोसिंथेटिक और यहाँ पर जो भी हैं होलोजोइक हो सकते हैं, सेप्रो सेप्रोट्रॉफिक हो सकते हैं, पैरासाइटिक होते हैं, मिक्सोट्रॉफिक होते हैं, सिम्बायोटिक होते हैं, जितने भी प्रकार हैं वो सभी इसमें पाए जाते हैं। इसमें जो रिप्रोडक्शन होगा बहुत asexual and sexual mode of reproduction are present, दोनों ही प्रकार का रिप्रोडक्शन पाया जाता है।
एग्जाम्पल के रूप में डाइटम्स इसमें पाए जाते हैं, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds and protozoans. Protozoans में आप जानते हैं पैरामीशियम, जो इसमें मोस्ट फैमिलियर एग्जाम्पल्स हैं, यानी इनमें जो सेल वॉल भी पाई जा रही है लेकिन ये कुछ डिफरेंट प्रकार की होती है। नेक्स्ट जो किंगडम है प्लांटी, जिसमें प्लांट्स शामिल हैं। ये मल्टी सेलुलर होते हैं, बहुत सारी सेल्स पाई जाती है। सेल इनकी यूकैरियोटिक होते हैं और इन्हें प्रोड्यूसर कहा जाता है, यानी उत्पादक कहा जाता है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑटोट्रॉफिक होंगे, यानी अपना भोजन खुद बना सकते हैं। पैरासाइटिक कुछ स्पीसीज ऐसी भी होती हैं जो पैरासाइटिक भी रिपोर्ट की गई है, जैसे कस्क्यूटा। पार्शियली हिट्रोट्रॉफिक और कुछ आंशिक रूप से हिट्रोट्रॉफिक भी पाई गई है, क्योंकि आप जानते हैं कुछ एक स्पीसीज के बारे में जो कि इंसेक्टिवोरस होते हैं, इंसेक्ट को खाते हैं। एक्चुअली वो अपने नाइट्रोजन को पूर्ति करने के लिए इंसेक्टिवोरस बन जाते हैं। Cell wall compose of cellulose, cell wall पाई जाती है और वो सेल्यूलोज की बनी हुई होती है। एग्जाम्पल ऑफ प्लांट्स, कुछ प्लांट्स के एग्जाम्पल जैसे green algae, brown algae, red algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm and angiosperm. आप इनके बारे में जानते हैं, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और ये एंजियोस्पर्म है। नेक्स्ट है किंगडम फंगाई, जिनको हम कवक के नाम से जानते हैं। ये मल्टीसेलुलर होते हैं और डीकम्पोजर होते हैं। सेल वॉल इनमें काइटिन की बनी हुई होती है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन हिट्रोट्रॉफिक प्रकार का होता है। ये अपना भोजन खुद नहीं बनाते हैं, यानी ये हिट्रोट्रॉफिक होते हैं, जिसमें सेप्रोट्रॉफ्स हो सकते हैं, यानी एब्जॉर्बेटिव टाइप का इसमें जो फूड लेने का जो माध्यम होता है एब्जॉर्बेटिव प्रकार का होता है, अवशोषी प्रकार का होता है, जिसमें ये अपने जो शरीर में जो एंजाइम्स पाए जाते हैं, इनकी जो सेल्स में एंजाइम पाए जाते हैं, उनको बॉडी से बाहर छोड़ते हैं जहाँ पर खाना होता है, और उसको बाहर ही डाइजेस्ट करके फिर अंदर ग्रहण करते हैं। तो इस प्रकार का अवशोषी न्यूट्रिशन प्रकार कहलाता है। डिकम्पोजर होते हैं, ये आसपास जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनको डिकम्पोज करवाने में मदद करते हैं, यानी डिकम्पोजर के रूप में कार्य करते हैं। एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों प्रकार का रिप्रोडक्शन पाया जाता है। एग्जाम्पल के रूप में Mucor, rhizo Rhizopus, Albugo, pen Penicillium, Aspergillus, Claviceps, Neurospora etcetera इसमें एग्जाम्पल्स हैं। यानी इसमें फंगाई जितने भी प्रकार के वो एस्कोमाइसिटीज, जाइगोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज, कई प्रकार के इसमें ग्रुप हैं जो कि फंगाई के हैं। नेक्स्ट एंड लास्ट है किंगडम एनिमेलिया, जिसमें मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन हिट्रोट्रॉफिक होते हैं, खुद नहीं बनाते हैं, ये कंज्यूमर की तरह काम करते हैं। कंज्यूमर में प्राइमरी कंज्यूमर हो सकते हैं, सेकेंडरी कंज्यूमर उपभोक्ता के रूप में कार्य करते हैं। सेल वॉल इनमें नहीं पाई जाती है। रिप्रोडक्शन इसमें दोनों प्रकार का होता है। प्रिमिटिव एनिमल्स में एसेक्सुअल डोमिनेंट होता है और एडवांस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन डोमिनेंट होता है। एग्जाम्पल के रूप में फाइलम पोरीफेरा से इसमें मेमेलिया के जितने भी एनिमल्स हैं वो शामिल किए गए हैं, जिसमें हम खुद भी शामिल हैं। डिफरेंट प्रकार के एनिमल्स यहाँ पर आप देख सकते हैं।
चलो इसको एक चार्ट के रूप में समझते हैं। सबसे पहला हमारे पास में है किंगडम मोनेरा, सेकंड है प्रोटिस्टा, थर्ड है प्लांटी, फोर है फंगाई एंड फिफ्थ है एनिमेलिया। सबसे पहला जो मोनेरा है उसको हमने और प्रोटिस्टा को हमने इस आधार पर डिवाइड किया कि इनमें सेल स्ट्रक्चर एंड कॉम्प्लेक्सिटी किस प्रकार की है, यानी जो यूकैरियोटिक होंगे उनको प्रोटिस्टा, प्लांटी, फंगाई और एनिमेलिया में शामिल किया गया और प्रोकैरियोटिक सेल टाइप का उनको मोनेरा में शामिल किया गया। मोनेरा जो अब इसके बाद में यानी बेस लाइन सबसे पहला प्रोकैरियोटिक से शुरू होता है। हम जानते भी हैं कि सबसे पहले इस धरती पर मोनेरा ही आए, यानी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म ही आए। दूसरा जो टाइप था बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, यानी बॉडी में किस तरह की ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, संगठन किस प्रकार का पाया जाएगा। तो यहाँ पर दो प्रकार का पाया जाता है, यूनिसेलुलर हो सकता है या मल्टी सेल्यूलर हो सकता है, एक कोशिकीय या बहुकोशिकीय हो सकता है। तो यूनिसेलुलर वाले हो जाते हैं प्रोटिस्टा एंड मोनेरा हो जाते हैं, जिसमें कई प्रकार के ऑर्गेनिज्म आप जानते हैं, और बाकी प्लांटी, फंगाई और एनिमेलिया मल्टी सेलुलर होते हैं। रिप्रोडक्शन, प्रजनन को हम देखें तो चूंकि मोनेरा प्रिमिटिव है तो इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है, प्रोटिस्ट में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो पाया ही जाता है, साथ ही साथ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है, ये भी पाया जाता है। प्लांटी, फंगाई और एनिमेलिया इनमें भी सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल दोनों प्रकार के रिप्रोडक्शन पाए जाते हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बारे में हम बात कर चुके हैं कि इनमें मोड ऑफ न्यूट्रिशन किस प्रकार का होगा। फाइलोजेनेटी के बारे में बात करें यानी इनका उद्विकास की बात करें यानी इनकी जातीय वर्ता की बात करें तो सबसे प्रिमिटिव मोनेरा होते हैं, फिर, अ, प्रोटिस्ट होते हैं, और प्रोटिस्ट से ऐसा बताया जाता है कि प्रोटिस्ट से एक ब्रांच में प्लांटी ओरिजिनल हुए, दूसरे से फंगाई एंड थर्ड से एनिमेलिया यानी एनिमल्स ओरिजिनेट हुए। तो इस फ्लो चार्ट को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं Six kingdom classification के बारे में। कार्ल रिचर्ड वूज द्वारा 1990 और इसके साथियों ने इंट्रोड्यूस थ्री डोमेन सिस्टम, इन्होंने थ्री डोमेन सिस्टम प्रतिपादित किया for the biological classification that is the on the basis of sixteen S R R N A. जो sixteen S R R N A है उसके आधार पर इन्होंने तीन डोमेन सिस्टम दिया। तीन डोमेन, जिस डोमेन अब यहाँ पर क्या है, अब तक हम कला-, अ, किंगडम देख रहे थे, लेकिन किंगडम से भी इन्होंने अबव यानी किंगडम से भी ऊपर एक और स्तर होता है, इन्होंने ये बताया, और वो है डोमेन। तो इन्होंने तीन डोमेन बनाए, थ्री डोमेन्स, कौन कौन से, आर्किया, बैक्टीरिया एंड यूकेरिया।
सबसे पहला डोमेन है आर्किया। देखो इन्होंने ऐसा क्यों किया, क्योंकि जो बैक्टीरिया थे और आर्की बैक्टीरिया थे उनमें बहुत सारी असमानताएं पाई जाती, डिसिमिलरिटीज़ पाई जा रही थी, इसलिए इन्होंने दोनों को अलग कर दिया। आर्किया, इसमें एक ही किंगडम है जिसको हम आर्की बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। इनको हम एंशिएंट बैक्टीरिया भी कह सकते हैं, यानी प्राचीन जीवाणु भी कह सकते हैं। दूसरा जो डोमेन है वो है बैक्टीरिया का। इसमें एक ही किंगडम रखा उन्होंने, यू बैक्टीरिया, जिसमें वास्तव में यू ट्रू बैक्टीरिया पाए जाते हैं। और थर्ड जो डोमेन था यूकेरिया, जिसमें फोर किंगडम है, यानी ये सभी यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म होंगे, जिसमें Protista, Plantae, fungi and Animalia शामिल हैं। यानी इन्होंने ये जो सिक्स किंगडम हो गए, पहला हो गया आर्की बैक्टीरिया, सेकंड हो गया यू बैक्टीरिया, थर्ड हो गया Protista, fourth Plantae, fungi and Animalia. ये सिक्स किंगडम उन्होंने प्रपोज किए थे। इस प्रकार से उन्होंने बताया कि eubacteria, archaebacteria, Protista, Plantae, Animalia and fungi, इनके बारे में इन्होंने बताया। ये बात हुई सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन की। तो आज के वीडियो में हमने जाना two kingdom classification, three kingdom, four kingdom and five kingdom, और लास्ट का ये सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन। उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आएगी, आपके डेफिनेटली कुछ ना कुछ एग्जाम में आपको डेफिनेटली काम में आएगी। Thank you.